नमस्कार मैं हूँ अमिताब बच्चे देश में फैल रहे करोना वारिस से कई लोग अब तक संक्रमित हुएं जिनका इलाज अभी चल रहा है लेकिन इन कुछ नियुमों का पालन करने से हम इसे फैलने से रोक सकते हैं अपनी व्यक्तिकत स्वच्चता पर ध्यान दें साभून और बहते पानी से लगातार अपने हाथ दोते रहें छींकते और खांसते समय रुमाल या टिशू से अपना मू ढखे और फिर उसे किसी बंग डब्बे में फेंक दें अगर किसी स्थान पर हाथ धोने की सुविधा ना हो तो अलकोहौल आधारित सैनिटाइजर को अपने हाथों पर मले ऐसे समय में किसी भी तरह के फैट डायेट का पालन ना करें बलके अधिक मातरा में पोश्टिंग आहार का सेवन करके अपनी इम्म्यूनिटी को मस्दूर बनाएगा अनावश्चक यातरा से परेज रखें बिमार लोगों से कम से कम एक मीटर की दूरी रखें बच्चों और बुजर्गों का खास खाया रखें क्योंकि इनकी संक्र में तोनी की संभावना सबसे ज्यादा है सारहने स्थानों पर भीरबारना बढ़ा है जितना होसरे घर में रहकर काम करें बिना हाथ धोए अपने आखो या चेहरे को नाचुए अगर आपको खासी, बुखार या सास लेने में दिक्कत हो तो किसी की संभर्क में ना आए तुरंट दॉक्टर सिंदी है ऐसे मुश्किल वक्त पर जरूरत है हम सब एक साथ मिलकर एक अच्छे नागरे की जिम्यदाई लगाए ताकि इस वाइरस से दर्मे के बढ़ाए साथधानी और सतर्पता से हमें से ला सके सुरक्षा के प्रदी हमारा एक कदम कई जिंदगियां बचा सकता है अगर हर एक नागरे के नियमों का पालन करके अपना योगदान दे तो साथ मिलकर यकीनन हमें इस खत्रे को टाल सकते हैं स्वस्त रहें सुरक्षित रहें बहुत बहुत धर्यमाद, खुस्कार